दोस्तों, रीसेंटी भारत सरकार ने 30 मिनरल्स को as critical minerals identify किया है। आखर ये critical minerals होते क्या हैं। किन parameters के उपर इन्हे identify किया जाता है और इनको अलग से critical define करने की जरूरत ही क्या है। 2023 से पहले, इंडिया अपनी mineral policy को किस परकार से follow करता था। critical minerals को identify करने के लिए भारत सरकार ने कौन-कौन सी stages को follow किया। and what are the practices that are being followed in other countries। इन सारे मुद्दों के बारे में पूरी 360-degree analysis हम करेंगे Study IQ के YouTube चानल पे इंडियन एक्स्परेस सीरीज में चंगन शर्मा में। इसको जरूर देखें और courses में unroll करने के लिए use करें code cslite